नमस्कार वित्रों, मैं हूँ डॉक्टर अनूज, एक कार्डिलोजिस्ट हूँ मुंबई में, पर आज आपको एक बहुती गुईय सत्य बताने के लिए कोशिश करने जा रहा हूँ भारत वर्ष में गुरुकुल कैसे खत्म हो गए, यहाँ पर कॉन्वेंट स्कूलों ने कैसे हमको बर्बात किया, इसको एक छोटी से द्रिश्टांत के रूप में आपके सामने पेश करने की अनुमती चाहरा हूँ अठासो अठावन में इंडियन एजुकेशन आक्ट बनाया गया, इसकी ड्राफ्टिंग लॉर्ड मकॉले ने की थी, लेकिन उसके पहले उसने यहाँ भारत के शिक्षा विवस्ता का सर्वेक्षन किया था, उसके पहले भी कई अंग्रेजों ने भारत के शिक्षा विवस् लिटनर जिसने उत्तर भारत का सर्वे किया था, उसने लिखा है कि यहाँ 97% साक्षरता थी, और मुम्रो जिसने दक्षिन भारत का सर्वे किया था, उसने तो लिखा है कि वहाँ पर 100% साक्षरता थी, और उस समय जब भारत में इतनी साक्षरता है और मकॉले का स्पष्ट क कि भारत को हमेशा हमेशा के लिए अगर गुलाम देश बनाना है तो इसकी देशी और सांस्कृतिक शिक्षा व्यवस्था का पूरी तरह से द्वस्थ करना होगा और उसकी जगह अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था को लाना होगा और अगर इस देश में शरीर से हिंदुस्तानी और दिमाग से अंग्रेज पैदा करने होंगे लोग तो हमें इस देश की यूनिवर्सिटी से जो भी निकलेंगे वो हमारे हित में काम करेंगे और मकावले ने एक मुहावरा इस्तमाल किया था कि जैसे किसी खेत में कोई फसल लगाने के पहले पूरी तरह से जोत दी जाती है उसी तरह इस देश की सांस्कृतिक व्यवस्था को जोतना होगा और अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था को लाना होगा इसलिए उसने सबसे पहले गुरुकुलों को गैर कानूनी घोशित किया जब गुरुकुल गैर कानूनी हो गए तो उसके साथ मिलने वाले सहयता जो समाज के द्वारा आती थी वो भी गैर कानूनी हो गई वहाँ पर फिर संस्कृत को जो हमारी मात्रु भाशा थी उसको गैर कानूनी गोशित कर दिया और इस देश के गुरुकुलों को घूम घूम कर खत्म किया और उसमें आग लगा दी बहुत सारे गुरुओं को बेरहमी से मारा पीटा और उनको जेल में दाल दिया अठरा सो पचास तक इस देश में साथ लाग बतीस हजार गुरुकुल हुआ करते थे और उस समय इस देश में गाउं थे साथ लाग पचास हजार तो इसका मतलब हुआ कि हर गाउं में प्रत्यक्ष एक गुरुकुल हुआ करता था और ये एक अपने आप में एक higher learning institute हुआ करता था अटरा विशे पढ़ाये जाते थे और ये गुरुकुल समाथ से चलाये जाते थे ना के इसमें कोई political या राजी, राज या महराजाओं का कोई connect था गुरुकुलों में शिक्षा निशुल्क भी जाती थी और इस तरह से सारे गुरुकुलों को खत्म किया गया और फिर अंग्रेजी शिक्षा का कानूनी घोशित कर दिया गया और कलकत्ता में पहली convent बनाई गई, school खोला गया उस समय इसे free school कहा जाता था कानून के तहत भारत में कलकत्ता university बनाई गई फिर उसके बाद बंबरी university बनाई गई और उसके बाद मदरास university बनाई गई और ये गुलामी के जो आज चिन है आज भी हमारे पास मौजूद है इन university के माध्यम से उसके बाद एक बहुत ही famous चिठी मकॉले ने अपने पिता को लिखी उसमें उसने लिखा कि इन convent school से ऐसे बच्चे निकलेंगे जो देखने में तो भारतिय दिखेंगे लेकिन दिमाग से अंग्रेज होंगे और इन्हें अपने देश के बारे में कुछ पता नहीं होगा इनको अपने संस्कृति के बारे में पता नहीं होगा छोड़िये उन्हें तो अपनी मुहावरे भी याद नहीं होगे ऐसे लोग इन convent school से बाहर निकलेंगे अपने परामपराओं के बारे में भूल जाएंगे हम जब चले भी जाएंगे अंग्रेजियत यहां से नहीं जाएगी यह famous चिद्धी मकावले ने अपने पिता को लिखी थी उस समय लिखी चिद्धी की सच्चाई इस देश में अब भी साफ साफ दिखाई दे रही है और उस act की महिमा देखिए कि हमें अपनी भाशा बोलने में शर्म आती है अंग्रेजी में बोलते हैं तो दूसरों पर रौप पड़ेगा ऐसा सोचते हैं अरे क्या रौप पड़ेगा जिनें अपनी भाशा बोलने में शर्म आ रही है दूसरों पर रौप क्या पड़ेगा उन लोगों का लोगों का तर्ख है कि अंग्रेजी अंतराष्ट्रिय भाषा है ये कैसी अंतराष्ट्रिय भाषा है दुनिया में 204 देश है और 204 देशों में अंग्रेजी केवर 11 देशों में बोली जाती है पड़ी और समझी जाती है फिर ये कैसी अंतराश्ट्रे भाषा है शब्दों के मामले में भी अंग्रेजी समरुद्ध नहीं दरिद्र भाषा है इन अंग्रेजों की जो बाइबल है वो भी अंग्रेजी में नहीं है इसा मसीय जो थे वो अंग्रेजी नहीं बोला करते थे वो अर्मेक भाषा बोला करत वहां की भाशा भी अमेरिका की तरह इंग्लिश नहीं है, वहां फ्रेंच भाशा बोली जाती है। झाल